नियाएं उदय के साथ होते हैं आपकी चतुराई के साथ नहीं जो होना है सो निश्चित है फिर आकुलता क्यों करना है जैजिनेंद्र स्वागत आपका जैन शुद्धिवेंजन में आज हम बनाने जा रहे हैं मल्टी ग्रेन आटे की चटपटी मसालेदार पूरियां तो आएए देखते हैं हम इने किस तरीके से बनाएंगे तो देखिए जो हमारे अंग्रेन होते हैं याने अनाच वो बहुत ही पॉस्टिक होते हैं इसमें से जौर, बाजरा और रागी ये हमारी बोडी के लिए बहुत अच्छे होते हैं क्योंकि ग्लूटन फ्री होते हैं और जल्दी से डाइजेस्ट हो जाते हैं मक्का थोड़ा सा हैवी पढ़ता है लेकिन टेस्ट के लिए ये भी बहुत अच्छा होता है तो आज हम इसी तरह मक्का, जौर, बाजरा, गेहूं के आटे और बेसन से पुरियां बनाएंगे तो बेसन से मसाला भी बनाएंगे और जो मिक्स करने के लिए जो भी आटे हम ल आटे हैं जいく ज़िए एकटरी करीब आटा हैने उसमें को अच्छी से पॉइल करने के बाद शुना वा जो ताजा मर्यादित आटा है पthis को ज्वार का बाज आटा लेका बाज ए और रागी का आटा ले आपको इसी तरीके से आटा गूंतना है गरम गरम पानी में हमें इसे इस तरीके से हम खीच बनाते हैं ऐसे इसको करके देखिए आप देख रहे हो ना पानी इसमें हमने कितना डाला है कि हमारा यह समा चुका है अब इसको हम अच्ची तरीके से मिक्स करके और इसको ढखके रख देंगे इसमें हम सेंधा नमक डालेंगे हमारे स्वाथ के नूच्र, यानि भी हमने एक चमच की करीब डाला है पाणी में और उसके बाद हम इसको ढख रख देंगे अब आप एधी चाहें तो इसके अंदर ही आप मसाले पहले ही डाल सकते हैं पानी में जैसे हमारी थोड़ा सा सौंफ और जीरा दरदरा कुटा हुआ सेंदा नमक थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर या फिर आप चिली फ्लैक्स भी ले सकते हैं बहुत ही सुंदर लगते हैं वो भी इसमें क्योंकि दिखते ना उपर या फिर हरी मिर्ची के भी आप ऐस टुकड़े जो सुखा के रखते हैं वो उसे डाल सकते हैं तो हम इन सब को मेक्स करके और इसका एक थाली में निकाल लेंगे थोड़ा ठंडा हुआ है और उसको मच्छी तरीके से फेट फेट की इसका अच्छा चिकना आटा बना लेंगे थोड़ा सा ओईल का हाथ लगा के रीजन यह है क्योंकि एव जो हमारे गहुशार के आटे होते हैं यह एकदम से फटफट के बनते हैं तो हम अगर थोड़ा सा अच्छे से बॉइल करके बनाते हैं तो जादा अच्छे बनते हैं दूसरा तरीका जो अगर आपको इस तरीकी से खीच नहीं बनाना है तो आप परात में जो आटा लेंगे उसको अच्छे गरम गरम पानी से उसनेंगे तो उससे क्या होगा कि ये लोच वैसे ही आएगी और इससे चीजे जो भी बनाएंगे वो सॉफ्ट बनेगी ये इसका में टिप्स है तो देखिए हम इसको दोनों तरीके से बना सकते हैं आटा मिला कर भी बना सकते हैं और गूद कर वैसा भी बना सकते हैं तो इस तरीके से हमारा आटा है वो चिकना बनना चाहिए ये हमारा मकी का आटा है तो हमने इस तरीके से मकी का आटा जवार का बाजरे का आज हम सब तरह की बनाएंगे तो हमने थोड़ा-थोड़ा आटा सब तरह का ल तो आप इस तरीके से जवार के आटे को प्लेन भी लगा सकते हो और अंदर मसाला लगा के भी बना सकते हैं दोनों आपकी इच्वाई से यदि आप बाहर मसाला नहीं डाल रहे हैं तो अंदर आपको मसाला फिल करेंगे तो भी बहुत अच्छे से बन जाएगी इसमें जो ति लाल मर्ची पाउडर डाला है थोड़ा सा हमारा सेंधा नमक डाला है और थोड़ी सी हमने शुगर डाली है खांड शुगर तीन चार दाने मतला है थोड़ी सी टेस के लिए तो बहुत अच्छा लगता है शुगर वैसे भी अगर हम आटे में थोड़ी सी चार दाने अगर ह मठरी बनाते हैं तो इसमें मोयंड की मातरा थोड़ी सी बढ़ानी पड़ेगी ज़सा हमारा मुठी बनता है उतना हम मोयंड लेके इसी आटे की सेम आटे से हम मठरी भी बना सकते हैं तो देखिए जब अच्छे से हमने आटा बना के इसको इस तरीके से छोटी-छोटी पूर बना सकते हैं क्यों काटा लिया और थोड़ा सा जो हमारा बेशन होता है चने का आटा उसमें हमने सारे मसाले डालेने हैं अजमाइन, धनिया, सौफ, जीरा और थोड़ा सा हमारा मिर्च पाउडर, थोड़ा सा अमचूर पाउडर तो इस सब को मिलाकर हमने यह आटा जो जाता है, तो आप इसको इस तरीके से अच्छे से गोल करके बना लीजिए, तो मैं एक हास से बना रही हूँ तो थोड़ी सी प्रावलम हो जाती है, तो आप देखिए इस तरीके से बेल ले, दूसरा आप तरीका ये भी कर सकते हो, आप दो बराबर साइस की पूरी बना है, चेंज करने के लिए आप कुछ भी बना सकते हैं, और समय बचाना है, तो आप सीधे बना लो, जैसी आपकी मरसी हो, आप ऐसा बना सकते हैं, तो देखिए हमने इस तरीके से पूरी बना लेंगे, तो जो हमारी पूरी के दोनो किनारे है, वो प्रॉपर बराबर फूलें एसा नहीं होगा कि नीचे का भाग मोटा और उपर का भाग पतला रह जाएगा तो आपने देखा ना कितनी अच्छे से ये पूरिया दोनों बराबर साइज में फुल गई है अब रागी भी आप तो सब जानते कि रागी हमारे लिए कितनी हेल्दी और पॉस्टिक होती है केल मसालो का है तो हम इस तरीके से इसका भी आटा लगाकर और हम इसकी भी पूरिया बनाेंगे और बहुत अच्छे से इसके पूरिया बनती है देखे दिया आपको तलाई पूरिया नहीं खानी है तो आप इसके पराठे तो बनाई सकते हैं आपको पता है रोटिया हमने आपको विडियोज डाले हैं इन सब मल्टी ग्रेन आटे की रोटी बनाने के मसालम निसी रोटी बनाने के भी तो आप सेम स जाएगी आपको जो शेव डालना है आप उस शेव से मठरी को बना सकते हैं तो आप देखते जाएए इस तरीके से हमारे इस चैनल पे सारे शुद्ध वेंजन रेसिपी होती है जिसे आप देख के इसका लाव उठा सकते हैं और अभक्ष खाने से बच सकते हैं तो देखिए ह तेस्ट के साथ हमें इस पेशली यह ध्यान रखना है कि खाना जो हमारा है वो पॉस्टिक होना चाहिए क्योंकि अगर हमारी स्वास्त के लिए अच्छा नहीं होगा तो इसमें हमें डबल अभक्ष का दोश लग जाएगा क्योंकि अनिस्ट कारक अभक्ष भी हो जाएगा जो हमारे स्वास्त के लिए अच्छा नहीं होता है वो अनिस्ट कारक अभक्ष होता है तो आप इस चीज का विशेश ध्यान रखें यह हमारी मक्य की मसाले वाली पूरी है तो देखिए इसमें जो हमने हरी मिर्ची दरदरी कुट कर डाली है उससे इसका लुक बहुत अच् सबघ्य गर में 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 ज़य को सेम समया गर्म गर्म कोई चैनल में लिए नाश्चेक्ट का बन खी चासिए है यह भी बहुत टेस्टी लगती है तो जब भी आपको कोई नाष्टा गरम-गरम कुछ बनाने की इक्षा हो तो आप इस तरीके से जल्दी में ये नाष्टा भी बना के सर्फ कर सकते हैं को भी मेहमानों को या फिर जब आपको शाम में कम भूग लगती है तब भी आप इनको बना सकते हैं तो देखिए इस तरीके से ये जो बाजरा, मक्का, जौर ये सारे अनाजे ये भी बहुत ही पॉस्टिक होते हैं यदि आप इनके बनाई सिर्फ चावल की ही बनाना चाहें तो आप चावल के आटे से भी बना सकते हैं चावल के आटे में आप थोड़ा सा गिह बख्शा हो जाती है। जो हमारे स्वह परण शृद्श भोजन। इस्थाम यहीं कियोरिए इस लिए इस लिए इसका तरीके से आपने भूब्धारमश जो kami परणा वृत शृद्श भोजन के से इसदार होे थीत करते है। टूब थे परिपीन काया थो। बहुत अच्छे से पूरिया बना सकते हैं तो आपको वो रेसे पे भी हमारी वीडियो पे मसाला बनाने की मिल जाएगी सिंपल सा है मटर को आपको थोड़ा सा दरदरा कूट लेना है और जैसा हम हमारा मसाला दूसरा फ्राय करते हैं ऐसा ही बगार लगा कि आप उसमें मसाला डाल दें और उसमें थोड़ा सा सिखावा बेसेन डाल या उसमें चठ्टपटा वाला मसाला बना लें तो आपका मसाला तयार हो गया इसतारीके से बना सकते हैं तो खाना बनाना या बहुत ही आहसान होता है इंकaltraश्य ध्याद़्ीन रखना है कि किस चीज में कितनी और क्य quantity में सामान दलेगा तो आप इसको आराम से बना सकते हैं जो भी यह मत्री हमने आपको पहले भी बताया है कि आपको सब में सिर्फ ingredients का दियान रखना है बाकी process सब की same है सब में same तरीके से मसाले डालेंगे मॉहेंड बराबर होना चाहिए और देखिए हमने यहों की और बाजरी की पूरी बनाई है तो बहुत ही टेस्टी है मठरी हमारी बनी है तो इस तरीके से आप घर में ही शुद्ध बोजन बनाएं चैनल को अगर आपको अच्छी लगती है ताब उसको लाइक करें शेयर करें और बहुत सारे साधर्मियों के स सब्सक्राइब करें जिससे सभी लोग शुद्ध वेंजन को बनाने का लाब ले सकते हैं और घर में ही शुद्ध बोजन की प्रेड़ना ले सकते हैं तो चलिए शुद्ध बोजन शुद्ध मन तो इसी तरीके से आप सस्त रहें प्रसंद रहें जैजिनेंद्र